Students, so welcome to my channel Academy Villa. I am Ashutosh and let's begin today's class. So आज की जो वीडियो है उसमें हम जानेंगे Class-10 की poetry का Chapter-2 जिसका नाम है Ode On Solitude के MCQs के क्वेश्चंस के बारे में। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं हमारे आज की वीडियो को। अगर इससे पहले अब अगर आपने कोई भी डाउट रहता है इस Chapter को लेके तो उस वीडियो की लिंक को मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर्स को। तो पहला क्वेश्चन है कि who has composed Ode On Solitude. जी हाँ, तो इस Chapter को किसने लिखा है तो वो हमें बताना है। तो वो है Alexander Pope. इस Chapter के जो रचयिता हैं, जो लेखक हैं, वो है Alexander Pope, जिस जो इसलिए सी ऑप्शन है, this one is the right answer. चलिए अपने सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। Who gives him bread according to the poem. जो ये पोएम है ना, उस पोएम के अकॉर्डिंगली जो लेखक है उसको ब्रेड कौन दे रहा है, यानी कि खाने के लिए रोटी कहाँ से आ रही है। तो आप पोएम पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि इस पोएम के अनुसार है ना, फील्ड्स यानी खेतों से आपको उपज होती है जो, उससे उनको रोटी खाने पीने को मिलता है। इसलिए वो कहते हैं कि उनको जो ब्रेड मिलता है वो कहाँ से मिलता है, खेतों से मिलता है। तो A is the right answer. फिर है कि who gives him milk, यानी कि उनको दूध कहाँ से मिलता है पीने को, तो वो जो है उनको मिलता है कैटल यानी कि मवेशियों से। तो ये ये सारी चीज़ें आपको बता दूं कि ये एक्चुअल में भी होता है, लेकिन रियल सिनेरियो में इस कहानी के अनुसार सारी चीज़ें रिलेट की जाएंगी इस पोएम के अनुसार। तो आप प्लीज़ इसको ध्यान में रखें। इस पोएम में जो जो चीज़ें दी गई हैं उसी चीज़ को यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है। तो बोला जा रहा है कि who gives him milk, यानी कि पोएम के अनुसार उनको दूध कहाँ से मिलता है, तो वो मवेशियों से मिलता है। तो A is the right answer again. So fourth question is whose famous work is essay on man. ठीक है, देखिए ये आप पोएम के स्टार्टिंग में जो लेखक के बारे में पढ़ते हैं ना, वो सेक्शन में ही आप चीज़ को आपको मिल जाएगी कि एसे ऑन मैन, और ये फिफ्थ क्वेश्चन जो है ना, एसे और एसे ऑन क्रिटिसिज्म, ये दोनों जो आ, कार्य है, मतलब दोनों ही जो लेख है, है ना, वो किसने लिखा है, वो दोनों ही इसी लेखक ने लिखा है जिनका नाम है Alexander Pope. तो देखिए इसमें भी answer A is the right one, that is Alexander Pope ने एसे ऑन मैन लिखा है, और एसे ऑन क्रिटिसिज्म जो है वो भी Alexander Pope ने लिखा है, तो B is the right option. तो इस तरीके से ये ये चीज़ें आप ध्यान में रखें कि वो लेखक ने क्या क्या लिखे हैं चीज़ें, वो सारी चीज़ें वहाँ डिस्कस होती है। तो उन सब चीज़ों पे एक बार आपको नज़र लगा लेना है, है ना, नज़र मार लेना है, तो उससे आपको थोड़ा रिकॉल होते रहेगा। चलिए अब सिक्स क्वेश्चन में चलते हैं कि what does the poet wish. अब देखिए कवि जो है वो क्या विश करता है, क्या विश करता है भाई? तो टू स्पेंड लग्जरियस लाइफ, वो क्या सुखमय जीवन बिताना पसंद करता है? टू लिव विथ कंफर्ट, है ना, क्या वो आरामदेह ज़िंदगी बिताना पसंद करता है? टू लिव विथ एंजॉयमेंट, यानी कि या वो आनंदमय जीवन बिताना पसंद करता है। तो डी वाला क्या है कि his hours days and years passes pass away softly. जी हाँ, ये चाहता है क्योंकि पोएम में जैसा लिखा है वैसे ही तुम ढूंढेंगे ना। तो D option is the right one कि उसके दिन, घंटे, साल बिल्कुल आसानी से, बिल्कुल प्यार से बीत जाएं, ये चाहता है वो। तो D is the right option है ना। सेवेंथ क्वेश्चन है, ode is a poem addressed to a dash और एन ऑब्जेक्ट। यहाँ पे बोला जा रहा है कि ओड एक ऐसा पोएम होता है जो कि किसको एड्रेस करता है, एक ऑब्जेक्ट या फिर पर्सन्स को। तो C is the right option होगा। स्टार तो होता नहीं है, सन मून ये सब नहीं होते हैं, ये पर्सन यानी लोगों को ध्यान में रख के ही, उनको एड्रेस करके ही ये ओड एक पोएम टाइप का होता है, उसको बनाया जाता है। ठीक है, एट्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Ode On Solitude है ना, the poet draws a beautiful picture of a dash, यानी कि पोइट ने ड्रॉ किया है, उकेरा है एक और एक सुंदर आकृति, किस चीज़ की, एक हैप्पी मैन की, एक खुशमय जीवन बिताने वाले इंसान की आकृति को उकेरा है पोएम में। कौन से पोएम में? Ode On Solitude के लिए। तो B is the right option. Ninth question है कि how does the poet want to live. अब बोला जा रहा है कि पोइट यानी कवि कैसी ज़िंदगी बिताना चाहता है, तो वो है कि अनसीन एंड अननोन। वो चाहता है कि वह ऐसे जिए कि उसको कोई ना जाने और कोई ना देखे। तो A is the right option. चलिए टेंथ क्वेश्चन है कि how does the poet desire to sleep, यानी कि जो पोइट है, कवि है, वो कैसे सोना चाहता है। तो the answer is soundly. Soundly मतलब बहुत अच्छे ढंग से, बिना कोई दिक्कत के। सो, इसलिए B is the right option. Eleventh question है hours days and yearly slide away dash for the happy man, यानी कि जो आवर्स है, दिन है और साल हैं, वो कैसे आराम से बीत जाएं, किसके लिए, एक हैप्पी मैन के लिए, सॉफ्टली बीत जाए, है ना। तो softly is the right option, C is the right option, है ना, सॉफ्टली। तो इलेवेंथ क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। ट्वेल्थ क्वेश्चन पे देखते हैं क्या है कि Alexander Pope was one of the greatest satirist of the early dash, यानी कि एक तो बात पता है कि सैटरिस्ट थे Alexander Pope, यानी कि एक व्यंग्यकार थे, बहुत बड़े व्यंग्यकार थे, महान व्यंग्यकार थे, लेकिन वो किस सन में मतलब वो फेमस थे, तो वो किस सन के थे, किस शतक के थे, सेंचुरी की बात की जा रही है, तो एटीन्थ सेंचुरी, उस समय वो बहुत बड़े एक सैटरिस्ट थे। तो D is the right option for twelfth question. Thirteen question है कि Alexander Pope wants to die dash, यानी कि Alexander Pope जो थे कविता के अनुसार कैसे मरना चाहते थे, तो अनलेमेंटेड। अनलेमेंटेड का मतलब होता है बिना विलाप किए, बिना कोई शोक व्यक्त किए, वो बिल्कुल देह को त्याग देना चाहते थे। तो B is the right option. ठीक है, फोर्टीन क्वेश्चन है, according to the poet happy man is one whose wants are dash. यानी कि पोइट के अनुसार, कवि के अनुसार एक खुशहाल इंसान कौन होता है, है ना, जिसकी मांगे जो होती हैं, जिसकी वांट्स है ना, जिसकी ज़रूरतें जो होती हैं वो सारी सेटिस्फाइड होनी चाहिए, सारी उसको मतलब उससे वो संतुष्ट होना चाहिए। तो satisfied is the right option C. ठीक है, चलिए फिफ्टींथ क्वेश्चन है कि a happy man's wants are satisfied by the property inherited by him from his dash. तो कहा जा रहा है कि एक खुशहाल इंसान जो होता है ना, उसकी जो ज़रूरतें होती हैं वह उसकी कौन से रिश्तेदार के द्वारा जो इनहेरिट की गई होती है चीज़ें, उससे उसको खुशी मिलती है। तो ऑब्वियसली आपको ही पता है कि कोई भी आ, अपने माता पिता की जो ज़मीन जायदाद होती है उससे ही वो खुश रहता अधिकतर। तो वही बोल रहा है कि प्रॉपर्टी इनहेरिटेड बाई, जो उसको इनहेरिट हुआ है, उसको उसको मिला है, कहाँ से मिला है, तो by his from his father. तो D is the right option. मतलब एक ज़रूरतमंद मतलब एक हैप्पी खुशहाल इंसान कब रहता है, जब उसको आ, मतलब आ, अपने पेरेंट्स से जो ज़मीन जायदाद मिली है, इनहेरिट हुई है, है ना, तो उसके हेल्प से वो खुश रहता है क्योंकि उसको सब सुख, सारे सुख सुविधाएं मिलती हैं। तो यही बोला जा रहा है यहाँ पे फादर के तरफ से, है ना। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन है सिक्सटीन्थ कि Pope in the poem Ode on Solitude says that village people get everything except. कहा जा रहा है कि पोप ने इस पोएम Ode On Solitude में कहा है कि गांव के जो लोग होते हैं ना, वो सब कुछ उनको प्राप्त होता है एक्सेप्ट, सिवाय किस चीज़ के, तो सिवाय मनी फ्रॉम ट्रीज। देखिए क्योंकि कहाँ पोएम में ये सब चीज़ें बोली गई हैं कि milk from herds, bread from fields, attire from flocks, ये सारी चीज़ें बोली गई हैं। देखिए ऐसा कुछ नहीं बोला है कि मनी फ्रॉम ट्रीज, तो D is the right option, यही होगा आंसर। ठीक है, सेवनटीन्थ क्वेश्चन है कि the poet does not want anything to mark the place where he is dash. यानी कि पोएम के अनुसार आपने क्या देखा कि कवि जो है वह नहीं चाहता है ना कि अपने कौन से जगह को मार्क किया जाए, किस चीज़ को बताना चाह रहा है, तो आंसर होगा कि ब्यूरिड। ब्यूरिड मतलब दफनाना। तो पोएम पोएम में पोइट चाहता है कि उसको जहाँ दफनाया जाए ना, वहाँ पे कोई मार्क ना लगाया जाए ताकि किसी को पता ना चले कि उसे दफनाया कहाँ गया है। वो इस तरीके की, क्योंकि देखो कहानी ही था Ode On Solitude. सॉलिट्यूड का मतलब होता है एकांत, है ना, एकांत वाला जीवन बिताना। तो वह ऐसी ही ज़िंदगी बिताना चाहता था, इसीलिए उसकी ये ख्वाहिश थी कि उसको जहाँ दफनाया जाए वहाँ पर कोई मार्क तक ना लगाया जाए, जिससे उसको सोने मीन मरने के बाद भी एकांत में रहना पसंद करता है वो, है ना। तो चलिए अगला क्वेश्चन है एटीन्थ कि meditation dash the happy man, यानी कि मेडिटेशन क्या करता है खुशहाल इंसान को, तो प्लीजेस यानी कि खुशी प्रदान करता है। प्लीज मतलब खुश होना, आनंदमय होना। तो A is the right option for eighteenth question. Nineteenth question है कि in the poem Ode on Solitude where is the happy man content to live. मतलब इस पोएम में Ode On Solitude में हैप्पी मैन, जो हैप्पी मैन है वो कहाँ रहने में संतुष्टि उसको मिलती है, तो obviously in the in his own ground, यानी कि वो अपने अपने बाग बगीचे में, अपनी ही ज़मीन में रहना पसंद करता है जहाँ पर उसको आ, मतलब खुशी मिलती है। तो इन हिज ओन ग्राउंड वो अपने ज़मीन पर ही रख रहना चाहता है। तो B is the right option. और इस तरीके से मुझे जो इंपॉर्टेंट MCQ क्वेश्चन लगे इस Chapter के, मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं और आशा करता हूँ आपको समझ में आए होंगे। अगर फिर भी कोई क्वेरी रह रही है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं। और फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अगर पसंद आई हो तो। तो thank you, thank you so much.